तो कभी भी रॉक के पास माइक नहीं होना चाहिए और अगर माइक है तो उनके लिए कोई बजाने वाला नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर ऐसा हो जाता है तो फिर वो सबकी बजा देते हैं और कुछ ऐसे ऐसे वर्ड्स भी बोलते हैं जो कि मेरे लिए वीडियो में बोल पाना भी मुश्किल हो जाता है तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज यह स्मैक डॉन के एपिसोड के बार में जहां पर रॉक में आके भाई बहुत जादा मजा बांद दिया और यह वाली रैसल मेनिया आपके लिए और भी जादा स्पेशल हो जाएगी चैनल पर अभी इसके बाद जो दूसरी वी चेंज आया है वैसे हम लोग रॉक को आते वे देखते हैं और रॉक रिंग में आते हैं और कहते हैं कि वह हमेशा जिस भी जगह आते हैं उसको टॉट्शर करते हैं अपनी बातों से लेकिन उन्होंने सारी चीज़ यहीं से शुरू करी थी मैंफिस से तो आज एक सॉफ्ट कॉर्णर रॉक का वो उनको पूरे शो में दिख रहा था पूर अपने सेग्में में दिख रहा था वहां के क्राउट के लिए कोई बंदा उनको आई लव यू बोलता तो रॉक ने उसका जवाब भी दिया आई लव यू टू बोलके और भाई कौन बोलेगा कि आज से एक करने लग जाता है इतना ज़्यादा सपोर्ट था रॉक के रहे वह आते हैं और फाइनली दरॉक हैस कम बैक हो मुन ने बोला इससे वह और जाधा अपना जो पॉजिटिव एक्टिट्यूड हो दिखा रहे थे वहां के क्राउट के लिए और आज जो बोलते कि चलो आज की यहां समको पता चल गया था कि रॉक क्या करने वाले हैं आज रॉक अपना कॉंसर्ट करने वाले थे और यह मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था कि डबल लॉब्ली पिछले स्मैकडाउन से के बाद की रॉक के लिए ऐसा प्लैन हो रहा था लेकिन डबल लॉब्ली पूरे उनकी स्टोरी वाली वीडियो में वहां में अच्छी से को बताया तो आप लोग और ज्यादा रॉक के करेक्टर को समगना चाहता था तो उसे जा के देख सकतो आई बटन पर लगा दूँगा मैं आप तो अब वह एक गाना गाते हैं इसमें वह यह बताने वाले थे को प्रें दॉट से क्लाउन बोला वह बताते हैं कि कोडी रोड्स का जन्म कैसे हुआ और वह जन्म होने से रोकना था तो फिर क्या चीजे करनी होती डस्टी रोड्स को वह कुछ ऐसी बाते में यहां पर बोलने कर दो क्योंकि चैनल पर पारिवारिक मावल रहता है उसके ब वह बात में बोल रहे थे स्क्रिन पर वह सारी से दिख रही थी और वैसे कि बोलते हैं कि चुटकी बिदा के जो टाइटल है से ट्रॉलिंस मैं वह तेरा तेर से ले लूँगा अब वह आते हैं कोडी क्राइब भी इसकी बात कर रहे हैं लोगों ने चीर किया रोक को तो लिंक आपको डिस्कुर्शन मिल जाएगा फिर अपडेट हो जाएगा तो अब यहां पर आके में जब कोडी क्राइब भी इसके बारे में बोलना शुरू किया तो वह बोलते हैं अब मैं इसको भी अगयन कैसे बोलो मैं समय नहीं आ रहा वह बोलते हैं कि तुम लोगों का म स्क्रीन हो रही थी तो वही चीज बता रही थी कि जो नेटवा के शाद उनको भी कुछ पर या तो मुझे दिख रहा था है कुछ तो इशू था वहां पर रोग जो बाते अपनी बोल रहे था वो सही तरह के से टीव पर आ भी नहीं पारी था और बोलते हैं रैसल मीना में स खतम हो गया है लेकिन खतम नहीं हो था अभी रॉक बोलते हैं मैंफिस में पसंद आया कि चलो कुछ और है मेरे पास में बताने के लिए लास्वी के जो कोडी रोडस आया था इसने मेरे को थपड मारा थपड की आवाज पूरी दुनिया ने सुनी लेकिन मुझे फील हुआ तो चलो देखते हैं इसने क्या किया तो वीडियो जब चलती है भाई कोडी रोडस मतलब मैं सही समझा उसे जब कोडी रोडस के उन्हें बात करी तो बू होना शुरू हो गया तो वहाँ पे जब लोगन यह रेलाइस के कि कोडी रोडस ने रॉक को थपड मारा है और वो ब से इसे मिमिक करके वह रोणा किया ना कोडी रोडस का वह तो बिलकुल टॉप लेवल पर जो इंप्रेशन लेना है वह था कोडी रोडस के लिए इन इना इना फ़नी वे और ताकि वह रोश्ट भी कर सके वह बोलते हैं रोणा धोना कर था था ना कि तू डस्टी को तो और वो क्या होगा वो बताते हैं कहते हैं मामा रोड्स इसके लिए पे करने वाली है जो कोडी रोड्स मुझे चांटा मारा है और जब रैसल में नाइट वन में जीच जाएंगे नाइट टो में सारा मैश ब्लड लाइन रूल्स होगा तो जो बैल्ट निकालते हैं जो और डेकोटा काई के मैच में उसके बाद रिवील करते हैं उसमें से बैल्ट निकलती है वेट बैल्ट होती है इसको लगाके वेट लिफ्ट करते हैं इससे वो कोडी रोड्स को इतना मारेंगे इतना मारेंगे कि यह जो बैल्ट है वो पूरा खून में ऐसा हो जाएगी और फ्रंट रो में जो मामा रोड्स बैठी होगी उसको जाके थमाएंगे और इस सारी उन चीजों का बदला होगा जो की कोडी रोड्स अब तक कर रहा है मेरे साथ कैश फ्रेज भी रोग अपना यूस करते हैं यहां पर इस समयल वद फाइनल बॉस इस कोकिंग तो पहले तो कभी ब्लड लाइन होता था उससे पहले रोग था यहां पर क्योंकि रोवन रेंस भी नहीं थे जो की थोड़ा सा ओक्वर्ड और वीर्ड लगा लेकिन उसके बीच तरीके साथ डवल डवी ने मतलब एक्सपेक्ट कर रहा था हमें कि यहां पर कुछ मार पिटाईए करेंगे लेकिन डवल डवी ने शायद रॉक को ऐसा लग से कॉंसर्ट देने के लिए यह मूमेंट देने के लिए सब को ओफ ही रखा टीवी से जो की शायद बढ़ी है क्य हुमबर तो करियो यह फिर यह तो एंजल बैटो बोल रहा है वर्सिस लडवलो का मैच था यह वही टाक्टी मैच की तरफ आगे बढ़ने के लिए जो लैटर मैच होगा लेगाटो डेल फैंटेस्मा यानि की एंजल गार्जा एन हुमबर तो इस मैच को जीच जाते हैं इस मैंश करने इस तरह से की बात कर रहाएं इसके बात करते हैं मैं एजलियले में जार्म district की तरफसे और इस्सें मैच है रसलमेनिया में अब होने वाला एले नाइट और एजस्टाइल्स का इसके बाद शो पर निक और लोगन पॉल बैकस्टेज से होते हैं और लोगन पॉल बोलते हैं भाई पनिश्मेंट का है यह रेंडी ओटन की इसने जो हमारी इतनी बड़ी डिलर जो हमारी डील हुई थी प्राइम ड्रिंग के लिए डब्ल डवली के साथ उसमें इतना बड़ा अलंगा डाला तो अपॉलीजी चाहिए मुझे और और लोगन पॉल चुड़ बोलते हैं अरे तिरसे तो मेना का मैस तक नहीं हो रहा मेरा फाइनल तो ऐसे करके उन्होंने कुछ तो शुरू कर दिया बड़ा बड़ा है तो बोलने लाएक हुआ है तु मेरे को चाहता है यह करके उन्होंने आंसर दिया इसका मतलब की जे वर्सिस जीमी तरफ से अंसर था इसके बास शोब पर रैंडी ओटन और ग्रेसन वालर का मैस और रैंडी ओटन तो ऐसे बंदे हो गए हैं मुझे रहे होते हैं लेकिन उस्टीन थरी महाँ पर सेफ करने के लिए फिसके बाद उनने डिर्टी लगा ऑसे फोरेड पर और उस ताइम पर इसका थोड़ी से शायद स्माइल भी आ चरपे क्या क्या कर रहा है और पन्च अपना बनाते होते हैं क्या आ अब stunner जो मारा Kevin Owens ने Austin Theory को उसके बाद जो RKO मारा Austin Theory को भाई मस्त वो sequence लगा लेकिन Austin Theory को देखके लग रहा बाई चल बंदा तो अच्छा सहल आ रहा है तो मुझे लग रहा है डॉल्फ जिगलर को भी आगे जा के ओवर टेक ना कर दे लेकिन क्या हो रहा है Austin Theory के साथ फिर से लोगन बॉल की तो फट जाते हैं कि वह बड़ा सोच जाते हैं यह तो बंदा कुछ करने रहा है इसमें बड़ा मैश जाल दिया तो रैंडी ओटन यूएस टाटल के मैश में होंगे ए ड्रेसर मेनिया जो कि फिर भी सैटिसफाइंग है अब तक जैसे हमको लग रहा था कि फोड़ी से डारक्शन पतानी चलती रैंडी ओटन की इसके बाद शोब पर ड्रैगन ली वर्सेस सेंटो सेस्कोबार का मैश था रिंग साट पर यह एंजल और बैटो दोनों होते हैं तो उससे परेशान हो जाते हैं और एंड में फैंटम ड्रैवर के सांथ यह मैं जीत जा इसके बाद शोबर पर प्रिटी डेडली वर्सेस न्यू कैस्ट रिपबलिक का मैश यह भी उस टैक्टी मैश के वह मैश होने वाले उसमें आगे बढ़ने के लिए है और यहां पे जो न्यू कैस्ट रिपबलिक है वो जीत जाती है एंड नेक्स फैनली शोबर बेली वर्स कॉलिफिकेशन से मैच जीत जाती है नियूमी आई जरू सेफ करने के लिए लेकिन उसका भी कुछ फायदा हुआ नहीं एंड में यो स्काई ने मूंसौड लगा दिया और स्मैक डॉन ऐसे चली जाती है ऑफ दी एर बाकी अब चैनल पर जो वीडियो आने वाली अगली उस के लिए स्टेए ट्यून पॉड़कास के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन से जा सकते हो यह वीडियो अच्छे लिए तो उसे लाइक जरू कर देना और फिर तब तक लेतर हो जिन्दी के मजए